अब हर इमोशन करो सेलिब्रेट एकदम Lallantop स्टाइल में। आ गए हैं Lallantop स्टिकर्स जो आपको मिलेंगे बॉबल के कीबोर्ड पर।
ऐसे स्टिकर्स के लिए डाउनलोड करें बॉबल कीबोर्ड, डाउनलोड लिंक पाएं डिस्क्रिप्शन में।
दिल्ली के कथित शराब घोटाले में ईडी का एक्शन फिर शुरू हो गया है। आज ईडी ने दिल्ली, पंजाब, तेलंगाना समेत देश के कई राज्यों में छापेमारी की। छापेमारी की कार्रवाई शराब कारोबारियों के 30 से ज्यादा ठिकानों पर हुई। ईडी की रेड पर सबसे पहली रिएक्शन आई दिल्ली के डेप्यूटी सीएम मनीष सिसोदिया की। उन्होंने कहा, पहले इन्होंने सीबीआई के छापे मारे, कुछ नहीं मिला, अब ईडी के छापे में भी कुछ नहीं निकलेगा। मेरे पास ज्यादा सूचना नहीं है, मैंने ईमानदारी से काम किया है। चार स्कूलों के नक्शे और उन्हें मिल जाएंगे। कथित शराब घोटाले में सीबीआई की ओर से की गई एफआईआर में मनीष सिसोदिया मुख्य आरोपी हैं। इससे पहले उनके आवास पर सीबीआई की छापेमारी हो चुकी है। पत्नी का बैंक लॉकर भी खंगाला जा चुका है, लेकिन आज ईडी ने उनके आवास पर रेड नहीं डाली। इस बात को लेकर आम आदमी पार्टी दूल्हे और बारात की बातें क्यों करने लगी, सुनिए।
अरे भैया, मुख्य आरोपी के घर ही नहीं गई ईडी, मतलब बारात गई और कह रहे दूल्हे के यहाँ नहीं जाएगी बारात, इस बार कहीं और जाएगी। ऐसी कोई बारात देखी है? बारात लेके चले ईडी वाले, बैंड बाजों को भी बुला लिया आपको, मीडिया वाले, बैंड बाजे वाले सब आ गए, शोर मचाने वाले, और बारात दूल्हे के घर नहीं जा रही और आप कह रहे हो नहीं दूल्हा तो यही है, तो भाई बारात वहां कहां ले जा रहे हो? तो इसका मतलब ईडी ने दूल्हा बदल दिया।
विटी हैं काफी नेताजी। बीजेपी ने क्या कहा? बीजेपी ने मनीष सिसोदिया की बर्खास्तगी की मांग को लेकर आज दिल्ली में हस्ताक्षर अभियान शुरू किया। इस अभियान के बारे में दिल्ली बीजेपी के अध्यक्ष आदेश गुप्ता ने क्या बताया, सुनिए।
आज दिल्ली के 500 से अधिक स्थानों पर मेट्रो, बाजार, चौक, चौराहे, गांव की चौपाल, झुग्गी झोपड़ी, इन सभी क्षेत्रों में दिल्ली सरकार की भ्रष्ट आबकारी नीति के खिलाफ Arvind Kejriwal सरकार ने जो शराब के ठेकेदारों से मिलकर जो हजारों करोड़ रुपए का भ्रष्टाचार किया, उसका जनता के साथ हस्ताक्षर अभियान चल रहा है। और आज ये अभियान ये बताने के लिए कि दिल्ली में आम आदमी पार्टी के मुखिया Arvind Kejriwal वो सत्ता में इसलिए आए थे कि वो कहते थे हम कट्टर ईमानदार हैं। जो कट्टर ईमानदारी की बात करते थे वो आज कट्टर भ्रष्टाचारी हो गए हैं।
वैसे दिल्ली की नेतागिरी का ये फायदा है, मीडिया का जमावड़ा भी यही है, रूल ऑफ प्रॉक्सिमिटी लागू होता है, सबको खूब फुटेज मिलती है। कथित शराब घोटाले को लेकर करीब हर रोज नए दावे और आरोप सामने आ रहे हैं। 5 सितंबर को बीजेपी ने एक स्टिंग वीडियो जारी कर दावा किया था कि नई शराब नीति से Arvind Kejriwal और मनीष सिसोदिया ने कमीशन कमाया। सिसोदिया ने बीजेपी के स्टिंग वीडियो को मजाक बताया।
इसके साथ ही कल सिसोदिया ने केंद्र सरकार पर गंभीर आरोप भी लगाए। कहा कि उन्हें गिरफ्तार करने के लिए सीबीआई के एक अधिकारी के केंद्र सरकार ने इतना दबाव बनाया कि उसने आत्महत्या कर ली। सीबीआई ने सिसोदिया के इस बयान का संज्ञान भी लिया और इसे गलत भी ठहराया। बाकी दिल्ली की शराब नीति पर हमने कुछ दिनों पहले एक डिटेल में शो किया था। अगर आप इस मुद्दे की तह तक जाना चाहते हैं तो आपको आज के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस शो का लिंक मिल जाएगा। अगली सुर्खी एक स्टार क्रिकेटर से जुड़ी है। टीम इंडिया के पूर्व बल्लेबाज suresh raina ने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास ले लिया। इस बात की जानकारी suresh raina ने ट्वीट के जरिए दी, जिसमें उन्होंने लिखा, देश और उत्तर प्रदेश राज्य के लिए क्रिकेट खेलना मेरे लिए गर्व की बात है। मैं आप क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास की घोषणा करता हूं। साथ ही मैं बीसीसीआई, यूपी क्रिकेट संघ, सीएसके और राजीव शुक्ला सर का धन्यवाद करता हूं। मुझ पर भरोसा दिखाने और सपोर्ट करने के लिए मेरे फैंस को भी शुक्रिया। इससे पहले रैना ने 15 अगस्त 2020 को इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास लिया था, लेकिन वो उत्तर प्रदेश के लिए घरेलू क्रिकेट खेल रहे थे। साथ ही इंडियन प्रीमियर लीग यानी आईपीएल में भी खेल रहे थे। हालांकि पिछले आईपीएल 2022 में रैना को किसी भी फ्रेंचाइजी ने नहीं खरीदा था। क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास का मतलब ये नहीं कि रैना अब क्रिकेट खेलते नहीं दिखेंगे। रैना अब 10 सितंबर से शुरू होने वाली रोड सेफ्टी वर्ल्ड सीरीज में खेलते नजर आएंगे। दरअसल भारत या घरेलू स्तर पर सक्रिय खिलाड़ी विदेशी लीग में भाग नहीं ले सकते और ऐसे में रैना के लिए दुनिया भर की टी ट्वेंटी लीग में खेलने के लिए संन्यास लेना जरूरी था। suresh raina का इंटरनेशनल करियर बेहतर रहा। उन्होंने 226 वनडे मैच खेले, जिसमें 5 शतक और 36 अर्धशतक उनके नाम रहे। कुल रन बनाए 5615। आईपीएल में भी रैना का शानदार प्रदर्शन जारी रहा। 205 मैच में 32.51 की औसत से उन्होंने टोटल 5528 रन बनाए। और जिस उत्तर प्रदेश को खासी मशक्कत करनी पड़ती थी राष्ट्रीय टीम में अपने प्रदेश के खिलाड़ियों का नाम देखने के लिए, suresh raina ने उसको एक स्थायी भाव में तब्दील किया। ये सिलसिला मोहम्मद कैफ से शुरू हुआ। suresh raina, आरपी सिंह, प्रवीण कुमार, मोहम्मद शमी, ये लगातार जारी है। अगली सुर्खियों की ओर बढ़ने के लिए दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal का ये बयान सुनिए।
कल प्रधानमंत्री जी ने एक ऐलान किया कि 14,500 सरकारी स्कूलों को देश भर में अच्छा बनाया जाएगा, मॉडर्न बनाया जाएगा। बहुत अच्छी बात है, लेकिन 14,500 स्कूलों से क्या होगा? देश में साढ़े दस लाख सरकारी स्कूल हैं, साढ़े दस लाख। अगर 14,500 स्कूल एक साल में अगर करेंगे तो 100 साल लग जाएंगे 10 लाख स्कूलों को, 70-80 साल लग जाएंगे 10 लाख सरकारी स्कूलों को ठीक करने में।
कल Teacher's Day के मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी स्कूलों को लेकर जो ऐलान किया था, उसके तहत देश के 14,500 सरकारी स्कूलों को मॉडर्न तरीके से डेवलप किया जाएगा। इन स्कूलों में स्मार्ट क्लास जैसी सुविधाएं होंगी। PM Modi की इस घोषणा के बाद आज, बाद आज दिल्ली के सीएम Kejriwal प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए जवाबी हमला कर रहे थे। Kejriwal ने PM Modi के स्कूलों पर किए गए ऐलान को ठीक बताया, पर सलाह दे डाली कहा कि सभी राज्य सरकारों के साथ मिलकर प्लान बनाया जाए और सभी साढ़े दस लाख स्कूलों को मॉडर्न और बेस्ट क्वालिटी का बनाया जाए और ये कोशिश की जाए कि हम पाँच बरस के अंदर ये हासिल कर सकें। Kejriwal ने यह भी कहा कि जब तक देश के सभी बच्चों को अच्छी से अच्छी शिक्षा नहीं मिलेगी और फ्री शिक्षा नहीं मिलेगी, तब तक देश आगे नहीं बढ़ेगा। Kejriwal कल यानी सात सितंबर से make in make India number one mission की शुरुआत भी करने जा रहे हैं। उन्होंने बताया कि वो अपने इस मिशन की शुरुआत अपनी जन्मभूमि यानी हरियाणा के हिसार से करेंगे। वैसे आपको देजावू जैसा कुछ फील हो रहा है क्या? सब कुछ वही है, किरदार बदल गए हैं। कभी मनमोहन सिंह देश के प्रधानमंत्री हुआ करते थे, यूपीए टू था। मनमोहन सिंह कुछ भी बोलते थे, गुजरात की राजधानी से गुजरात के मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी उसका प्रतिआख्यान प्रस्तुत करते थे। अब Arvind Kejriwal दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं, नरेंद्र मोदी देश के प्रधानमंत्री हैं। प्रधानमंत्री कुछ बोलते हैं तो Kejriwal पंजाब की जीत के बाद से एक प्रतिआख्यान प्रस्तुत करने लगे हैं। अगली सुर्खी का रुख करते हैं, ये बेंगलुरु से आई है। लगातार हो रही बारिश से बेंगलुरु में हालात बिगड़ते जा रहे हैं। पानी सड़कों से होता हुआ रिहायशी इलाकों तक भर गया है। पौश कॉलोनियों में भी फंसे लोगों को निकालने के लिए नाव चल रही है। सड़कों से गाड़ियां निकालने के लिए रस्सियों का सहारा। ऐसे में सत्ता में बैठी सरकार यानी भाजपा की सरकार और विपक्ष, इन दोनों का काम है कि जल्द से जल्द उबरने के रास्ते खोजे जाएं। पर इस मुद्दे पर हो रही है जमकर राजनीति और इसकी टोपी उसके सर वाला खेल। कर्नाटक के सीएम बसवराज बोम्मई ने बेंगलुरु की इस हालत के लिए पिछली कांग्रेस सरकारों को जिम्मेदार ठहराया। बोम्मई का कहना है कि कांग्रेस सरकार के कुशासन का परिणाम है कि आज बेंगलुरु की ये हालत हो गई। बोम्मई ने यह भी दावा किया कि बेंगलुरु की ऐसी छवि बनाई जा रही जैसे कि पूरा बेंगलुरु मुश्किलों का सामना कर रहा है, जबकि ऐसा नहीं है। दूसरी ओर कर्नाटक कांग्रेस के आधिकारिक ट्विटर हैंडल से बोम्मई सरकार में मंत्री रहे आर अशोक की एक तस्वीर शेयर की गई है, मंत्री हैं, जिसमें बाढ़ की समीक्षा बैठक में आर अशोक आराम की मुद्रा में नजर आ रहे हैं। फोटो को शेयर करते हुए लिखा गया, डूबने के कई प्रकार होते हैं, राज्य के लोग बारिश में डूब जाते हैं और मंत्री अपनी नींद में डूब जाते हैं। बेंगलुरु के अलावा भी कर्नाटक के कई जिले बाढ़ की चपेट में हैं। सीएम बोम्मई ने मौजूदा हालात से निपटने के लिए 300 करोड़ रुपए के राहत पैकेज का ऐलान किया है। Lallantop का सबसे ठस, ठेठ और ठसकदार बेबी आ गया है Lallantop का पॉडकास्ट जिसका नाम है बाजा, और ये बजेगा सिर्फ Lallantop ऐप पर।